ये सदन ने भुद्कान में जम नेम की समिट हुई थी सर्वसंबती से प्रस्ताव पारित करके देश के इस प्रयास को सराहा हुआ आज G20 की सभलता को भी आपने सर्वसंबती से सराहा है मैं मानता हूँ देश वाच्यों का आपने गवरो बढ़ाया है मैं आपका आभाय व्यक्ता करता हूँ कि जीट्वेंटी की सभलता के 140 करोर देश वाच्यों की है यह भारत की सभलता है किसी व्यक्ती की सभलता नहीं है किसी दल की सभलता नहीं है भारत के फैडरल स्ट्रक्चर ने, भारत की वीविद्यता ने, साथ सानों पर दोसों से अधिक समीट और उसकी मैजबानी हिंदुस्तान के अलग-अलग रंग रूप में देश की अलग-अलग सरकारों ने बड़े आन-बान-शान से की और ये प्रभाव पुरे विश्व भर के मन पर पड़ा हुआ है ये हम सब के सेलिबरेट्स करने बाला विश्व है देश के गवरवगान को बढ़ाने वाला है और जैसे आपने उलेग किया बारत इस बात के लिए गर्भा करेगा जब भारत अज्जेक्ष रहा उस समय आफरिकन यूनियन इसका सद्द से बढ़ा इस 75 वर्ष की हमारी यात्रा ने अनेक लोक्तांत्रिक परंपराओं और प्रक्रियाओं का उत्तम से उत्तब स्रजन किया है अरी सदन में रहे हुए सब ने उसमें सक्रियता से योगदान भी दिया है और साक्षी भाव से उसको देखा भी हम भले नए भवन में जाएंगे लेकिन पुराना भवन भी ये भवन भी आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा प्रेरणा देता रहे हुए ये भारत के लोक्तंत्र की स्वानिम यात्रा का एक महत्वपम अध्या है जो सारी दुनिया को भारत की रगों में लोक्तंत्र का सामर्त कैसे है इसका परिचित कराने का काम इस इमारत से होता रहे है